योगी ही उपयोगी, योगी ही जरूरी। तो सवाल है लोकसभा चुनावों के तुरंत बाद आखिर ऐसा उत्तर प्रदेश में क्या बदल गया? और जब अरविंद केजरीवाल जैसे नेता और तमाम विपक्षी नेता खुलेआम ये कह रहे थे कि bjp योगी जी को हटाने वाली है, मोदी योगी जी को हटाने वाले हैं, तो इन चीजों का bjp ने सही समय रहते जवाब क्यों नहीं दिया और उत्तर प्रदेश में नुकसान हो गया। अब एक पूरा गुट है जो उत्तर प्रदेश की सारी जिम्मेदारी केवल yogi adityanath पर तय कर देना चाहता है। दिल्ली में पिछले दो दिनों से यूपी के सीएम, डिप्टी सीएम, यूपी के प्रदेश अध्यक्ष सब लोग डेरा डाले बैठे हैं कि प्रधानमंत्री से मुलाकात होगी, बातचीत होगी। लेकिन सवाल है कि संशय और सवालों के घेरे में yogi adityanath को लेकर के कौन आया? क्या यह चुनाव यूपी सीएम का था? क्या यह चुनाव yogi adityanath लड़ रहे थे? क्या इन चुनावों में yogi adityanath से पूछ पूछ कर 80 के 80 लोकसभा टिकट बांटे गए? यह सब कुछ नहीं हुआ। बावजूद इसके उत्तर प्रदेश में एक गुट है जो ये तय कर देने में लगा है। आपको याद होगा अरविंद केजरीवाल ने जब कहा था तो bjp की तरफ से सही समय रहते जवाब नहीं दिया गया। तीन से चार चरण के जब चुनाव हो गए तो जेपी नड्डा ने कहा था कि नहीं नहीं, उत्तर प्रदेश के सीएम को बदलने का सवाल ही नहीं उठता। तो जब सवाल ही नहीं उठता तो जिस दिन विपक्ष का एक बड़ा नेता इस तरह का सवाल उठाता है, क्या उसी दिन bjp की तरफ से उस सवाल का जवाब नहीं आना चाहिए था? और यह कंफ्यूजन वहां से क्रिएट किया गया और अब यह कंफ्यूजन वहां तक बढ़ गया है कि लग रहा है कि यूपी के दो डिप्टी सीएम वर्सेस यूपी के सीएम हो रहा है और यह सब तमाशा उत्तर प्रदेश में हो रहा है। और दिल्ली bjp से कुछ लोग हैं जो मजा लेकर देख रहे हैं। दिल्ली bjp के कुछ लोग हैं जो लखनऊ में उनके इशारे पर सब कुछ ये करने लगते हैं। ये तरह-तरह की कहानियां चल रही हैं। लेकिन राजनीति के प्रैक्टिकल को, राजनीति की समझ को समझिएगा तो आप बहुत आसानी से समझ सकते हैं कि जिस तरह की ताकतें yogi adityanath के खिलाफ लगी हुई हैं, वो सब कुछ आजमाइश करने के बाद bjp और संघ को समझने वाले लोग ये जानते हैं कि bjp या संघ उसी के पीछे खड़ा होता है जिसके साथ संगठन और जनता होती है। तो सवाल है कि जो भी ताकतें yogi adityanath के खिलाफ लगी हुई हैं, तो क्या उनके पास वो जनाधार है? क्या उनके पास वो संगठन की शक्ति है जो yogi adityanath और yogi adityanath के चेहरे के साथ है? मैं पहले भी आपसे बोलता रहा हूं कि yogi adityanath अब केवल उत्तर प्रदेश के नेता नहीं है, वो देश के नेता हो गए। तो जो कुछ bjp अगर उत्तर प्रदेश में करेगी योगी को लेकर, अच्छा या बुरा, उसका प्रभाव पूरे देश में पड़ने जा रहा है। नीति आयोग की बैठक चल रही है, yogi adityanath को नीति आयोग की बैठक में भाग लेना है, अभी भी चल रही है, वो है मीटिंग में। लेकिन उसके बाद उत्तर प्रदेश से संबंधित एक मीटिंग होनी है जिसमें दोनों डिप्टी सीएम रहेंगे, इसके अलावा प्रदेश अध्यक्ष रहेंगे, yogi adityanath रहेंगे, प्रधानमंत्री के नेतृत्व में वो मीटिंग होनी है। इसके अलावा दो-दो संघ के प्रचारक जो एक तो पश्चिम के हैं, कौन कौन लोग हैं? yogi adityanath, डिप्टी सीएम केशव मौर्य, ब्रजेश पाठक, संगठन महामंत्री धर्मपाल, यूपी बीजेपी अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी, और इसके अलावा पूर्वी यूपी के जो क्षेत्र प्रचारक हैं अनिल जी और पश्चिमी यूपी के क्षेत्र प्रचारक महेंद्र जी। लगभग अगर आप उत्तर प्रदेश देखोगे तो उत्तर प्रदेश का टॉप सेवन दिल्ली में डेरा जमाए बैठा है। उत्तर प्रदेश जैसे राज्य में योगी जैसा प्रशासक होते हुए आखिर ऐसा क्या हो गया है कि टॉप सेवन यह तय करने में बैठा है कि भाई कुछ ताकतें अगर आपस में कुछ हो रही हैं तो हम उनको तय कर दें। लेकिन क्या यह सब कुछ ऐसा हो रहा है जैसा उत्तर प्रदेश के लिहाज से होना चाहिए या देश के लिहाज से होना चाहिए? जब आप ये देखोगे तो आपको एक बेसिक चीज समझ आएगी। जब आप एक बढ़िया मुख्यमंत्री या ताकतवर नेता को बिठाते हो और उसके अगल बगल कुछ लोगों को ऐसे बिठा देते हो तो केवल डिस्टर्बेंस होना है, उसमें काम तो नहीं होना है। और यह बात मुझे लगता है कि yogi adityanath की तरफ से साफ कर दिया गया है, या फिर उनके जो डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य तो साफ साफ जेपी नड्डा के समक्ष एक बार बता भी चुके हैं, हमने आपको बताई भी थी वो खबर, ग्लोबल ने बताई थी आपको कि वो कह चुके हैं जी योगी जी के अंडर में हम काम नहीं करेंगे। इसके अलावा पिछले कुछ दिनों से उत्तर प्रदेश में जो कुछ हो रहा है वो आप समझ लीजिए सिलसिलेवार से। क्या उत्तर प्रदेश के 25-25 जिलों की सबको जिम्मेदारी थी, yogi adityanath को भी, केशव प्रसाद मौर्य को भी, ब्रजेश मिश्रा को भी, माफ करिएगा ब्रजेश पाठक को भी, और ये सबको जिम्मेदारी थी 25-25 जिलों की, 18 मंडल हैं, 6-6 मंडल सबकी जिम्मेदारी थी। yogi adityanath पिछले कई दिनों से जो चुनाव के बाद वो आकलन करने की बैठक हो रही थी, लगातार 18 मंडलों की बैठक कर चुके हैं yogi adityanath, और उन मंडलों की बैठक में खुद केशव प्रसाद मौर्य या फिर ब्रजेश पाठक जिन मंडलों के हैं उन मंडलों की बैठक में वो खुद शामिल नहीं रहे। बताया गया कि योगी जी की तरफ से आमंत्रण ही नहीं था, और यह सबसे बड़ा सवाल है। और क्या, और उसके बाद डिप्टी सीएम जब मीटिंग में नहीं आए तो क्या इस तरह की भी बात है कि लोग yogi adityanath की तरफ से एक दूसरे के अधिकार क्षेत्र का हनन हुआ, चूंकि क्षेत्र बटे हुए हैं। और इसी के बाद से आपने यह सुना होगा कि केशव प्रसाद मौर्य लगातार लोगों से मिल रहे हैं, कई सारी फोटो उन्होंने जारी कर दी, और ये कुछ फोटोज तो ये वो हैं जो गठबंधन के साथी हैं। इसके अलावा केशव प्रसाद मौर्य लगातार पार्टी के विधायकों, सांसदों, संगठन के नेताओं से लगातार मिल रहे हैं और रोज केशव प्रसाद मौर्य की तरफ से ट्वीट आ रहा है। इसके अलावा एक ट्वीट आया किनकी तरफ से? yogi adityanath की तरफ से। जब यह ट्वीट आता है, pallavi patel से मुलाकात की बात होती है, यह बात और गंभीर हो जाता है और फिर यो पर्दा भी उत्तर प्रदेश से हट जाता है, जिसमें लोग ये कह रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में लड़ाई है कि नहीं है। क्या कोई संभावित लोग ऐसे ही तो नहीं कह रहे? नहीं, ऐसे नहीं है। pallavi patel वो नेता हैं जो सिराथू से केशव प्रसाद मौर्य को हराती हैं, और उन pallavi patel से yogi adityanath का मिलना, खुद केशव प्रसाद मौर्य ओबीसी नेता हैं, ओबीसी को लेकर bjp बहुत कुछ लोकसभा चुनाव में झेल चुकी है, उसकी भी आगे की तैयारी है, ओबीसी का बड़ा चेहरा है केशव प्रसाद मौर्य, और ऐसे में pallavi patel से yogi adityanath जब मिलते हैं तो यह बिल्कुल साफ है कि दोनों ही खेमों की तरफ से बैलेंसिंग और एक दूसरे को चैलेंज करने की कोशिश हो रही है। तो यूपी बीजेपी में ऐसा कुछ हो जरूर रहा है, और चाहे बीजेपी कुछ भी कहे कि नहीं हो रहा है, कुछ भी नहीं है, सब संतुलित है, वो ठीक है कि yogi adityanath को हटाने का कोई ऑप्शन नहीं है बीजेपी के पास, yogi adityanath के स्ट्रेचर का कोई दूसरा नेता नहीं है बीजेपी के पास, लेकिन यह तय जरूर है कि यूपी बीजेपी में जो हो रहा है वो संगठन और सरकार दोनों के लिए ही ठीक नहीं है। अभी हाल में आपने एक फैसला सुना होगा जिसमें yogi adityanath ने यह कहा कि ये जितने भी अधिकारी हैं उनको सांसदों और विधायकों की बात, जनप्रतिनिधियों की बात सुननी पड़ेगी। और साथ में एक और बात सामने आई जिसमें yogi adityanath ने अपने जनप्रतिनिधियों को यह निर्देश दिया कि आप जब भी किसी बात के साथ जाएं और आपकी सुनवाई नहीं हो रही है तो उसकी पुख्ता सबूत दीजिए, हम उस अधिकारी पर कार्रवाई करेंगे। इस बात को आप उससे जोड़िए जिसमें केशव प्रसाद मौर्य ने उस बैठक में कहा था कि संगठन जो है सरकार से बड़ा होता है, और दिल्ली की तरफ से एक मैसेज निश्चित तौर पर लखनऊ को यह होगा कि भाई संगठन को जब तक नहीं सुना जाएगा तब तक कुछ नहीं होने वाला, अधिकारियों को संगठन का सुनना ही पड़ेगा। और yogi adityanath की तरफ से यह मैसेज जाता है। अब आप यह समझो कि उत्तर प्रदेश जैसे राज्य में पूर्ण बहुमत की सरकार, पूर्ण बहुमत की सरकार में एक सीएम, दो दो डिप्टी सीएम जातियों को साधने के लिए, लोकसभा चुनाव में जो नतीजे होते हैं उसके बाद एकदम तांडव सा हो रहा है उत्तर उत्तर प्रदेश बीजेपी में, और लोग एक दूसरे से छुपा रहे हैं। अखिलेश यादव ऑफर दे रहे हैं, केशव प्रसाद मौर्य ऑफर को ठुकरा दे रहे हैं। केशव प्रसाद मौर्य लगातार एक दूसरे को, केशव और अखिलेश एक दूसरे को ट्वीट कर रहे हैं। राजनीति में कई बार यह सब संयोग प्रयोग की तरह होता है, चेक एंड बैलेंसिंग का खेल हो रहा है। और yogi adityanath इस दरमियान दिल्ली में हैं, उनके साथ दोनों डिप्टी सीएम है, प्रधानमंत्री की बैठक होने वाली है। आपको क्या लगता है दर्शकों की ऐसा क्या होने वाला है उत्तर प्रदेश में या दिल्ली की बैठक में? प्रधानमंत्री मोदी क्या कुछ तय कर पाएंगे? सबके लिए एक अपनी लक्ष्मण रेखा तय की जाएगी? क्योंकि पहले की गई है कि 25-25 जिलों की जिम्मेदारी बांट दी, 6-6 मंडलों की जिम्मेदारी बांट दी, बावजूद इसके उत्तर प्रदेश जैसा राज्य, जिस राज्य ने 2014, 2017, 2019, 2022 जिता कर दिया, उस राज्य में बीजेपी की सरकार और संगठन के बीच चल रहा यह खींचतान बीजेपी के गले की फांस बन गया है। अब सवाल है कि क्या दिल्ली में बैठा नेतृत्व, बीजेपी का शीर्ष नेतृत्व, संघ का शीर्ष नेतृत्व उत्तर प्रदेश में चल रहे इस राजनीतिक ड्रामे को रोकना चाहता है या इसको यूं ही चलने देना चाहता है? और इस चलने देने में फायदा किसका है? क्या कुछ लोग ऐसे हैं यूपी बीजेपी में, दिल्ली में बैठे कुछ लोग जो ये चाहते हैं कि उत्तर प्रदेश में जो मौजूदा मुख्यमंत्री हैं yogi adityanath, इनको गोरखपुर तक ही सीमित कर दिया जाए?
क्योंकि कुछ लोगों को yogi adityanath के बढ़ते राजनीतिक कद, बढ़ते राजनीतिक भविष्य को लेकर चिंता सता रही है। कुछ लोगों को लगता है कि उनका राजनीतिक करियर yogi adityanath की वजह से खत्म हो जाएगा और ऐसे लोग तमाम षड्यंत्रों में मौजूदा उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री को फंसा देना चाहते हैं। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा, विश्लेषण कैसा लगा, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा।